गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम आठवीं क्लास की सामाजिक विज्ञान का न्यायपालिका का जो भाग रहता है, पार्ट नंबर पाँच का न्यायपालिका का जो आधा लेसन रहता है वो उसके ऊपर चर्चा करेंगे। पिछले पिछले लेसन चर्चा में हमने पढ़ा था कि कैसे अदालत किसी भी देश के बारे में, किसी के देश को कैसे प्रभावित करती है, एक स्वतंत्र न्यायालय किसी भी देश के लिए क्यों महत्वपूर्ण होता है, और भारत में अदालतों की संरचना के बारे में पढ़ा था कि कैसे कोई व्यक्ति, कितने प्रकार की अदालतें होती हैं निचले स्तर से लेकर ऊपर स्तर तक, और कैसे न्यायिक समीक्षा के दौरान एक व्यक्ति को लगता है कि उसके साथ न्याय नहीं होता तो वो कैसे नीचे की अदालत से ऊपर की अदालत तक पहुंचता है, उसके बारे में हमने पहले लेसन में पढ़ा। उसके बाद हमने पढ़ा था कि एक उदाहरण के द्वारा समझने की कोशिश की थी, एक दिल्ली की, की लड़की या दिल्ली की औरत के साथ कैसे उसको जलाकर मार दिया गया था। वो निचली अदालत से मुकदमा शुरू हुआ जहाँ पे पड़ोसियों को बुलाया गया। उसके बाद क्या होता है, ये आगे इसके बारे में चर्चा करें। सुधा के ससुराल वाले उसके साथ बहुत ज़्यादा मारपीट करते थे और उनकी जो मांग थी वो थे कि बच्चा पैदा होने पर उन्हें एक बड़ी रकम के तौर पर बड़ी रकम, एक स्कूटर और फ्रिज दिया जाए। अपने बचाव में लक्ष्मण और उसकी माँ ने कहा था कि सुधा दूध गर्म कर रही थी और उसकी साड़ी में आग लग गई। इन बयानों के आधार और सबूतों के आधार पर निचली अदालत ने सुधा के पति लक्ष्मण, उसकी सास सुधा शकुंतला और सुधा के जेठ को दोषी करार दिया गया और तीनों को मौत की सज़ा दे दी गई। उन्नीस सौ तिरासी के नवंबर महीने में तीनों आरोपियों ने इस फैसले के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील दायर कर दी। दोनों तरफ के वकीलों के तर्क सुनने के बाद अदालत ने फैसला दिया कि सुधा की मौत एक दुर्घटना थी। वह तिल्ली मिट्टी के तेल से जलने वाले स्टोव से जली थी। अदालत ने तीनों आरोपियों को बरी कर दिया। आपने क्लास सात की कक्षा में महिला आंदोलन पर केंद्रित एक चित्र या निबंध याद होगा, कैसे 1980 के दशक में भर के महिला संगठन दहेज हत्या के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। उन्होंने इस बात पर दुख था कि अदालतें इस तरह के दोषियों को या इनकी तरह की घटना के दोषियों को दंडित नहीं कर रही पा रही है। उच्च न्यायालय के फैसले ने एक ऐसी जागरूक महिलाओं को परेशान कर दिया। उन्होंने कई जगह धरना दिया, उच्च न्यायालय के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय में एक और अपील दायर कर दी।
ये जो अपील थी वो Indian Federation of Women Lawyers नामक संगठन की तरफ से की गई थी। निचली अदालत ने सुधा और उसके परिवार वालों को फांसी की सज़ा दे दी गई और जब सुधा को लगा कि उनके साथ अन्याय हुआ है तो वो राज्य के उच्च न्यायालय में चले गए, जहाँ पर उनको सबूतों के आधार पर या कैसे भी उन्हें बरी कर दिया। उसी दौरान, उसी साल, उसी दशक में महिलाओं, आप हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि 1980 के दशक में कैसे महिलाओं ने, महिला संगठन ने दहेज हत्याओं के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे। उन्होंने इन फैसलों पर बड़े दुख प्रकट किया था और कहा, कह रहे थे कि अदालतें दोषियों को दंड नहीं दे पा रही है। उच्च न्यायालय के फैसलों ने कई जगह, इस उपरोक्त फैसलों ने महिलाओं ने कई जगह प्रदर्शन किया और एक संगठन इंडियन फेडरेशन ने इस इस संगठन ने एक नई याचिका दायर कर दी थी। उन्नीस सौ पिचासी में सर्वोच्च न्यायालय ने लक्ष्मण और उसकी भाई, माँ व भाई को बरी करने के खिलाफ दोबारा से सुनवाई आरंभ कर दी। वकीलों के तर्क सुनने के बाद न्यायालय ने आदेश दिया, सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया जो उच्च न्यायालय से अलग था। सर्वोच्च न्यायालय ने तीनों को दो, लक्ष्मण और माँ को दोषी पाया, लेकिन सुभाष को, उसके भाई को बरी कर दिया क्योंकि उसके खिलाफ सबूत नहीं थे। सर्वोच्च न्यायालय ने दोनों को उम्र कैद की सज़ा दे दी। अब सवाल होता है, क्या प्रत्येक व्यक्ति अदालत की शरण में जा सकता है? भारत के जो नागरिक होते हैं वो देश की न्यायालय में शरण में जा सकते हैं। इसका सीधा सा अर्थ है कि प्रत्येक नागरिक को अदालत के माध्यम से न्याय मांगने का अधिकार है। पहले पढ़ा कि हमने पहले ही पढ़ा है कि न्यायालय हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है या महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किसी को भी लगता है कि उसके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, वह अदालत में जा सकता है और अदालत की सेवाएँ सभी के लिए हैं। लेकिन वास्तव में गरीबों के लोगों के लिए अदालत में जाना बहुत मुश्किल होता है। कानून की जो प्रक्रिया होती है उसमें बहुत सा पैसा और कागज़ी कार्रवाई की ज़रूरत पड़ती है और बहुत सा समय लगता है। अगर कोई परिवार, गरीब आदमी जो पढ़ना लिखना नहीं जानता, उसका परिवार जो होता है, पूरा परिवार होता है, वो दिहाड़ी से चलता है, तो अदालत में जाने और इंसाफ पाने की उसकी उम्मीद जो होती है वो बहुत मुश्किल होती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो है 1980 के दशक में सर्वोच्च न्यायालय ने एक जनहित याचिका दायर की या विकसित की।
इस तरह की सर्वोच्च न्यायालय ने न्याय तक ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों को पहुँचाने के स्थापित करने का प्रयास किया है। न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति या कोई भी संस्था ऐसे लोगों की ओर से याचिका दायर करने का अधिकार दिया जिनके अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। यह याचिका उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में कहीं भी भी लगाई जा सकती है। न्यायालय ने कानूनी प्रक्रिया को बहुत आसान बना दिया। अब सर्वोच्च न्यायालय उच्च न्यायालय के नाम पर भेजे गए किसी भी पत्र या टेलीग्राम को भी जनहित याचिका माना जा सकता है। आरंभ के सालों में जनहित याचिका को याचिका ही माना जा सकता है। शुरुआत के सालों में जनहित याचिका के माध्यम से या के द्वारा बहुत से लोगों को न्याय दिलवाया गया। बंधुआ मजदूरों को अमानवीय श्रम से मुक्ति दिलाने मुक्ति दिलाने और बिहार में सजा काटने के बाद रिहा नहीं किए गए मजदूरों को रिहा करवाने के लिए जनहित याचिका का इस्तेमाल किया गया। क्या आप जानते हैं कि सरकारी स्कूल और सरकारी सरकारी और सरकारी प्राप्त स्कूलों में जो बच्चों को दोपहर का भोजन दिया जाता है, उसकी व्यवस्था भी एक जनहित याचिका के द्वारा दी हुई थी। और दाईं ओर चित्र में भी आप दे सकते हैं और जो नीचे विवरण दिया गया है उसके द्वारा पूरा तरीके से पढ़ सकते हैं। आम आदमी को अदालत तक पहुंचना ही, पहुंचाना ही न्याय होता है। अदालतें नागरिकों को मौलिक अधिकारों की व्याख्या में एक बहुत अच्छा रोल निभाती है। उदाहरण हमने देखा, संविधान के अनुच्छेद 21 की व्याख्या के बाद यह कहा गया कि जीवन जीने के अधिकार में भोजन का भी अधिकार शामिल होता है। इसलिए अदालत ने राज्य को आदेश दिया कि वह दोपहर का जो भोजन होता है, मिड यो की योजना सभी लोगों को मुहैया कराने के लिए कदम उठाएँ। लेकिन अदालत के कुछ फैसले ऐसे भी रहे हैं जहां पर लोगों, आम लोगों को नुकसान हुआ है। उदाहरण के लिए गरीबों के लिए आवास का अधिकार जैसे मुद्दों पर काम करने वाले कार्यकर्ताओं का मानना है कि बस्तियों, झुग्गी झोंपड़ियों को बेदखल करने के बारे में अदालतें, अदालत द्वारा दिए गए हाल के फैसलों, फैसले पुराने फैसलों के खिलाफ थे। हाल के फैसलों में झुग्गी वासियों को शहर में घुसपैठिए के तौर पर देखा जाता है, जबकि पहले के फैसलों में झुग्गी की को आजीविका बचाने का प्रयास किया गया है। न्यायपालिका, न्याय आम लोगों को प्रभावित करने वाला एक मुद्दा यह भी है कि मुकदमों की सुनवाई में कई साल लगा देती है। इसी को ध्यान में रखते हुए इसे इंसाफ में देरी या कत्ल कहा गया है। इसके बावजूद हम यह नहीं कह सकते कि लोकतंत्र में भारत की न्यायपालिका में न्यायपालिका ने एक बहुत अच्छी भूमिका निभाई है। न्यायपालिका ने कार्यपालिका और विधायिका की शक्तियों पर अंकुश लगाया है और न्याय और नागरिकों के अधिकार की सुरक्षा के लिए संविधान के सभा के एक ऐसी न्यायपालिका का सपना देखा जो पूरी तरह के स्वतंत्र हो। यह हमारे संविधान या लोकतंत्र का एक बुनियादी पहलू है। अनुच्छेद 1921 में, अनुच्छेद 21 में जो कहा गया है कि जीवन जीने के अधिकार में भोजन का अधिकार दिया गया है। यहाँ पर एक एक और फैसला है, ओल्गा टेलिस बनाम मुंबई नगर निगम के फैसले में, एक फैसले में फैसला दिया। इसमें कहा गया, अदालत ने आजीविका के अधिकार को जीवन का, जीवन के अधिकार का हिस्सा बताया है। इस फैसले के कुछ अंश दिए गए हैं, वो पढ़कर देख लेना, अगर समझ नहीं आए तो दोबारा से पूछ लेना। तो इस लेसन में हमने पढ़ा कि अदालतें कैसे काम करती है, कैसे आम लोगों तक न्याय को पहुंचाने के लिए सरकार ने या अदालत ने अदालत ने कैसे जनहित याचिका को स्थापित किया, न्याय पाने को कैसे सरल बनाया। लेकिन एक समस्या अभी तक भी है, न्याय पाने के लिए जो न्यायपालिका के पास जो समय लगता है वो अभी भी काफ़ी ज़्यादा लगता है। तो ये न्यायपालिका या न्याय में एक थोड़ा सा दोष भी है। तो बच्चों, इसमें हम, इस लेसन में हमने न्यायपालिका के बारे में पढ़ा, कैसे एक स्वतंत्र न्यायपालिका काम करती है, हिंदुस्तान में कितने प्रकार की न्यायपालिका है और इंसाफ का कत्ल किसे कहा गया, कितने साल लग जाते हैं किसी भी मुकदमे को सुनवाई करते करते। ठीक है, तो इस लेसन में इतना ही। आगे इस लेसन के क्वेश्चन हम आगे देखेंगे। धन्यवाद।